आज मैं ये बड़ा सा thalposh बनाने जा रही हूँ। बहुत ही खूबसूरत डिजाइन है, तो चलिए शुरू करते हैं।
पहले हम एक गांठ लगाएंगे, उसके बाद 4 चैन, 1 2 3 4, 4 चैन करके पहले वाले चैन में हमें स्टिच कर लेना है। उसके बाद 1 2, 2 चैन करके इसी बीच में ऐसे डबल क्रोशिया बनाना है। एक डबल क्रोशिया और एक चैन वाला 2 हो गया। उसके बाद ये 3 डबल क्रोशिया, फिर से 4 डबल क्रोशिया। ऐसे ही हमें पूरे लाइन में 13 डबल क्रोशिया बनाना है। तो बना के आपको दिखा रहे हैं। देखिए हमने 13 डबल क्रोशिया बना लिया है। अब यहाँ पर पहले वाले चैन में हमें स्टिच कर लेना है। उसके बाद 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर हमें जहाँ पर स्टिच किया है वहीं पर एक डबल क्रोशिया। उसके बाद 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहाँ पर ऐसे स्टिच कर लेना है। उसके बाद दूसरे वाले चैन में एक डबल क्रोशिया, उसके बाद 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर इस डबल क्रोशिया जहाँ है वहीं पर हमें स्टिच कर लेना है। उसके बाद वाले चैन में हमें स्टिच करना है और फिर से 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर एक डबल क्रोशिया। उसके बाद 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर स्टिच कर लेना है। उसके बाद वाले चैन में हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है। उसके बाद 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर स्टिच कर लेना है। उसके बाद वाले चैन में हमें स्टिच करना है। ऐसे ही हमें पूरे लाइन में ऐसे 6 डिजाइन बनाना है। बना के आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए हमने 6 डिजाइन बना लिया है। 1 2 3 4 5 6। उसके बाद हमें यहाँ पर दूसरा धागा लगाना है। बहुत सुंदर डिजाइन है, आप भी बनाइए। पहले एक गांठ लगा लेंगे। यहाँ पर ऐसे पीछे के साइड से इसे स्टिच कर लेना है। उसके बाद 4 चैन, 1 2 3 4, 4 चैन करके यहाँ पर देखिए ऐसे स्टिच कर लेना है। फिर से 4 चैन, 1 2 3 4, 4 चैन करके यहाँ पर स्टिच करना है। फिर से 4 चैन, 1 2 3 4, 4 चैन करके यहाँ पर देखिए हमने 3 जगहों पर स्टिच कर लिया है, 3 और करके दिखा रहे हैं। यहाँ पर हमें 6 जगहों पर ऐसे चैन बनाना है, बना के आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए हमने 6 जगहों पर बना लिया है, 1 2 3 4 5 और ये 6। यहाँ पर हमें स्टिच कर लेना है। उसके बाद थोड़ा बड़ा करेंगे और यहीं पर 4 फंदे निकालेंगे, 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। उसके बाद 2 चैन, 1 2 सॉरी 3 चैन, यहीं पर हमें 4 फंदे निकालना है, 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। उसके बाद 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके इस दूसरे वाले चैन में हमें 4 फंदे निकालना है, 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। उसके बाद 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके यहीं पर 4 फंदे निकालना है, 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। फिर से 3 चैन, 1 2 3, उसके बाद वाले चैन में यहाँ पर बनाना है। ऐसे ही हमें पूरा लाइन बना लेना है, सब में 2 2 बनाना है। बना के आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए पूरा लाइन हमने बना लिया है। अब यहाँ पर स्टिच कर लेना है। फिर इस चैन में हमें स्टिच करना है। थोड़ा सा बड़ा करेंगे और यहीं पर 4 फंदे निकालेंगे, 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। उसके बाद 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर 4 फंदे निकालना है, 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। उसके बाद 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहाँ पर 4 फंदे निकालना है, 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर फिर से 4 फंदे। ऐसे ही हमें पूरा लाइन बनाना है। सारे में 2 2 पफ बना लेना है। देखिए पूरा लाइन हमने बना लिया है, सारे चैन में 2 2 पफ बनाया है। देखिए देखिए कितना खूबसूरत डिजाइन है। यहाँ पर हमें स्टिच कर लेना है। देखिए उसके बाद इस साइड से स्टिच करना है, एक चैन।
दो पफ छोड़ के यहाँ पर हमें 4 फंदे निकालना है। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है और 2 चैन बनाना है। 1 2, 2 चैन बना के यहीं पर एक और पफ बनाना है। 4 फंदे निकालेंगे। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। 2 चैन, यहीं पर फिर से 4 फंदे। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। फिर से 2 चैन, 1 2, यहीं पर हमें ऐसे 6 पफ बना लेना है। बना के आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए 6 पफ हमने बना लिया है। 1 2 3 4 5 6। अब चाहे तो यहाँ पर एक एक चैन भी कर सकते हो। हमने 2 चैन लिया है। एक चैन लेकर हमें यहाँ पर 2 पफ छोड़ के यहाँ पर स्टिच कर लेना है। उसके बाद एक चैन, फिर 2 पफ छोड़ के इस चैन में हमें ऐसे 4 फंदे निकालना है। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। 1 2, 2 चैन करके चाहो तो एक चैन भी कर सकते हो। फिर 4 फंदे निकालना है। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। 1 2, 2 चैन करके यहीं पर ऐसे ही 6 पफ बनाना है। यहाँ पर भी उसके फिर बाद यहाँ पर स्टिच करेंगे, फिर यहाँ से बनाएंगे। ऐसे ही 6 डिजाइन हमें बनाना है। बना के आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए हमने 6 डिजाइन बना लिया है। 1 2 3 4 5 6। अब यहाँ पर हमें जहाँ से शुरू किया था वहीं पर स्टिच कर लेना है। एक चैन देकर हमें यहाँ पर धागे को कट कर लेना है।
पहले हमें गांठ लगा लेंगे, उसके बाद यहाँ पर हमें स्टिच कर लेना है। देखिए उसके बाद 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर एक डबल क्रोशिया, उसके बाद 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके यहाँ पर स्टिच कर लेना है। उसके बाद देखिए इस वाले चैन में एक डबल क्रोशिया, 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर हमें स्टिच कर लेना है। देखिए उसके बाद यहाँ पर स्टिच करना है। फिर से 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके एक डबल क्रोशिया,
फिर से 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके यहाँ पर स्टिच कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर एक डबल क्रोशिया, फिर 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहीं पर स्टिच कर लेना है। उसके बाद इस वाले पफ में स्टिच करना है, फिर 2 चैन, 1 2, 2 चैन के बाद यहीं पर एक डबल क्रोशिया, 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके ऐसे स्टिच करना है। फिर यहाँ पर एक डबल क्रोशिया, फिर 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहाँ पर स्टिच कर लेना है। फिर से यहाँ पर स्टिच करना, फिर 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके एक डबल क्रोशिया, 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके ऐसे स्टिच कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर एक डबल क्रोशिया, 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहाँ पर स्टिच कर लेना है। देखिए एक डिजाइन में हमने ऐसे 4 फूल बनाया है, वैसे ही 6 डिजाइन है, सारे में हमें 4-4 फूल ऐसे बना लेना है। पूरा लाइन बना के आपको दिखाएंगे।
देखिए हमने पूरे में बना लिया है। एक डिजाइन में ऐसे 4 फूल बनाए हैं। अब यहाँ पर जहाँ से शुरू किए थे वहीं पर हमें स्टिच कर लेना है। उसके बाद 2 चैन लेकर इस धागे को कट कर लेना है। ये देखिए अब हम दूसरा धागा लगाएंगे। बहुत ही खूबसूरत डिजाइन है, आप भी बनाइए। पहले गांठ लगा लेंगे।
उसके बाद हमें यहाँ से देखिए ऐसे स्टिच कर लेना है। उसके बाद 6 चैन, 1 2 3 4 5 6, 6 चैन करके यहाँ पर हमें स्टिच करना है। उसके बाद फिर से 6 चैन, 1 2 3 4 5 6, 6 चैन करके देखिए यहाँ पर 1 2 3, 3 पफ छोड़ के चौथे पफ में हमें यहाँ पर ऐसे स्टिच कर लेना है। ऐसे ही हमें पूरा लाइन बनाना है। पहले वाले लाइन में हमने 6 डिजाइन बनाए थे, दूसरी इस लाइन में हमें 12 डिजाइन बनाना है।
ये देखिए हमने पूरा लाइन बना लिया है। अब यहाँ पर हमें स्टिच कर लेना है। उसके बाद एक बार इसमें देखिए हम पीछे के साइड से भी आपको दिखा रहे हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, इसमें हमें 12 डिजाइन बनाना है। 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके यहीं पर 4 फंदे निकालना है। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। यहाँ पर हमें 3 चैन करना है। 1 2 3, 3 चैन करके फिर से यहीं पर 4 फंदे निकालना है। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके इस दूसरे वाले चैन में 4 फंदे निकालेंगे। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। फिर से 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके यहीं पर फिर से 4 फंदे निकालना है। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। ऐसे ही पूरा लाइन बनेगा। देखिए ऐसे ही पूरा लाइन बना के आपको दिखाएंगे। ये देखिए हमने पूरा लाइन बना लिया है। पीछे के साइड से भी दिखा रही हूँ। देखिए अब यहाँ पर हमें स्टिच कर लेना है। इसके बाद इस चैन में एक बार और स्टिच कर लेंगे। इसके बाद 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके यहीं पर 4 फंदे निकालेंगे। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। फिर से 3 चैन, 1 2 3, आपको ज़्यादा लगे तो 2 चैन भी कर सकते हो। फिर से 4 फंदे निकालना है। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। देखिए 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके यहाँ पर हमें वैसे ही 4 फंदे निकालना है। फिर से 2 चैन, 1 2, 2 चैन करके देखिए सारे में हमें 2 2 पफ बनाना है। पूरा लाइन बना के आपको दिखाएंगे। देखिए हमने पूरा लाइन बना लिया है। अब यहाँ पर हमें स्टिच कर लेना है।
अब इस चैन में स्टिच करना है। उसके बाद 3 चैन, 1 2 3, 3 चैन करके 4 फंदे निकालेंगे। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। उसके बाद फिर से 4 फंदे यहीं पर, 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेना है। ऐसे ही यहाँ पर हमें 6 पफ बनाना है, बना के आपको दिखाएंगे। ये देखिए हमने 6 पफ बना लिया है, 1 2 3 4 5 6। अब यहाँ पर 1 2 2 पफ छोड़ के बीच में ऐसे स्टिच कर लेना है। उसके बाद फिर से 1 2 2 छोड़ के यहाँ पर हमें ऐसे 4 फंदे निकालना है। 1 2 3 4, एक साथ स्टिच कर लेंगे। फिर से 4 फंदे निकालेंगे। ऐसे ही 6 पफ यहाँ भी हम बनाएंगे। ऐसे ही पूरा लाइन बनेगा। देखिए इस लाइन में हमने बनाया है, उसके बाद ये डिज़ाइन बना है, वैसे ही ये बनेगा, उसके बाद ऐसे डिज़ाइन बनेगा, ऐसे ही आगे भी बनते जाएगा। हम बना के आपको आगे बना के आपको दिखाएंगे। ये देखिए हमने thalposh कंप्लीट कर लिया है। इसमें हमने 4 लाइन बनाया है, 1 2 3 4। देखिए ऐसे हमने बनाया है। पहले वाले लाइन में 6 डिजाइन बना है, उसके बाद 12, उसके बाद 18, उसके बाद 24। ऐसे ही आप बड़ा बनाना चाहे तो बना सकते हो। सेम एक ही डिज़ाइन है। देखिए सेम वैसे ही हमने बनाया है, बस यहाँ पर हमें चैन को ज़्यादा कर लेना है। देखिए जब भी हम डिज़ाइन को बनाना शुरू करेंगे चैन को बढ़ा लेंगे ताकि सुकड़े नहीं। झालर बनाना हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहाँ से बना लेना।
अब ये हमारा thalposh कंप्लीट हो गया है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही प्यारा डिजाइन है। तो आप भी बनाइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।